हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? I hope खुश हैं, मज़े में। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी ठीक है। तो यहाँ बजे हैं रात के 11 और हम निकले हैं बाहर। तो हमने सोचा आपको सऊदी अरब की रात की रौनकें दिखाते हैं। तो फिर देखिए कि यहाँ पर कैसा लगता है रात में। और यहाँ पर ना रात भर शॉप्स ओपन रहती हैं, ज़्यादातर शॉप्स यहाँ पर मतलब सहरी के बाद बंद होती हैं। कुछ जैसे जो मतलब रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं वो तो सहरी के बाद ही बंद होते हैं। तो ये है। और बहुत सारी मतलब कुछ अगर ग्रॉसरी है या कुछ है, मतलब सब रात भर ओपन रहता है रमज़ानों में यहाँ पर। तो फिर चलिए आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर कैसा लगता है रमज़ानों में। तो मैंने सोचा कि चलिए अपनी यूट्यूब फैमिली से मैं ये शेयर करती हूँ कि चलिए कहाँ हम जाते हैं, क्या कर रहे हैं, तो हम लोग शेयर करते हैं। अच्छा पता क्या होता है, इतना थकन हो जाती, मन तो रोज़ करता है। पता जहाँ हम पहले थे ना वहाँ तो हम एवरी डे जाते थे, बट यहाँ ना मेरे दोनों बच्चे ना मतलब बहुत तंग करके रखते हैं, तो बस मन नहीं होता है जाने का, बहुत परेशान करते हैं। और पहले ऐसा था ना कि अलियान की पढ़ाई वगैरह भी कुछ नहीं थी, कुछ नहीं था, तो अपना निकल गए। अब यह है कि बच्चों की पढ़ाई वगैरह शुरू हो जाती है तो सब चीज़ बस वो उसी हिसाब से करना पड़ता है। तो बस <laughs> तो चलिए फिर हम लोग चलते हैं कि कहाँ कहाँ जाते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं इंशाल्लाह, ठीक है। तो ये देखिए कुरकुरे खा रहे थे, मेरे भी फेवरेट है कुरकुरे, मैं भी खा रही थी। और ये देखिए छोटा बेटा मिला, ये भी खा लेता। आप अपने दिखा दो, आप क्या खा लेते हैं, आप क्या खा लेते बाबू, आप दिखा दो। नाम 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 खा लेते हम हम नाम। हम्म तो ये देखिए है। अच्छा अच्छा, मतलब आप लोगों को ऐसे खिला रहे हैं। हाँ आप आप खिला रहे हो अपनी फैमिली को? हाँ बस हम लोग यहाँ सेंटर पॉइंट आ गए थे और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। रमज़ान की इतनी अच्छी डेकोरेशन है, इतनी रौनक है। और पता है इतना अच्छा, जब हम गाड़ी से अपने घर की तरफ से आते हैं ना तो इतना प्यारा लगता है ना सेंटर पॉइंट बहुत ज़्यादा। तो बस हम लोग जो है अंदर आ गए थे, सोचे थे बच्चों के थोड़े से कपड़े वगैरह ले लेते हैं रमज़ान के लिए थोड़ा सा। तो बस ये मुझे अच्छे लगे थे। मैं सोचती हूँ दोनों के सेम सेम हो तो ज़्यादा मुझे अच्छे लगते हैं, दोनों बड़े प्यारे लगते हैं सेम कपड़ों में। तो बस ये मैंने ब्लू अच्छा लग रहा था मुझे और एक ही वाइट अच्छा लग रहा था, तो मैंने ये दोनों ही ले लिए। मैंने अपने हस्बैंड से बोला ये मुझे दोनों ही अच्छा लग रहे हैं, तो उन्होंने बोला हाँ अच्छे हैं, तो बस हमने ले लिया। ये भी मुझे अच्छा लग रहा था, बट लियान ने बोला कि अम्मा ये नहीं चाहिए। तो बस मैंने कहा ठीक है, फिर एक बार लगा के तो दिखाओ। तो बस उन्होंने बोला ठीक है लगा के दिखा दूंगा, बट अम्मा मुझे ये चाहिए नहीं। मैंने कहा चलो अच्छा ठीक है। बस ये तो टॉयज़ सेक्शन में चले गए, उनको तो टॉयज़ दिख जाते हैं। तो बस मैंने हस्बैंड से बोला नहीं इतनी अच्छी नहीं है। तो ये देखिए गर्ल्स सेक्शन में आ गए और इतने प्यारे प्यारे थे ना ये, मैं आपको बता नहीं सकती। बैंड्स वगैरह ना इतने प्यारे प्यारे, और पता है वॉचेज सेम जैसी ड्रेस वैसी वॉचेज वैसे बैंड्स, मतलब गर्ल्स की ना इतनी वैरायटी। देखिए बैग भी ना मतलब इतने प्यारे प्यारे से होते हैं ना, मतलब गर्ल्स के ना बहुत अच्छा अच्छा सामान होता है यहाँ पर। मतलब मुझे तो ना बड़ा आता है, मैं गर्ल्स सेक्शन में ना ज़रूर एक राउंड लगाती हूँ। ये बोलते क्या है, और ये तो देखना कितना अगर वाइट या फिर पिंक फ्रॉक पे कितना अच्छा लगेगा।
तो मेरे हस्बैंड बोलते तुम उधर क्यों जाती हो? मैंने कहा एक बार ऐसी देख रह जाती हूँ ना, मतलब हमेशा मैं ज़रूर गर्ल सेक्शन में जाती हूँ, मुझे बहुत इतना अच्छा लगता है। फिर हम इधर आ गए थे कॉस्मेटिक की तरफ, तो मैंने बोला लिपस्टिक ले लेती हूँ एक दो। फिर पता है क्या हुआ, मैंने हस्बैंड से बोला कि मुझे एक दो कलर पसंद आया, मैंने बोला अच्छा छोड़ो रमज़ान बाद लेंगे। उन्होंने बोला क्यों नहीं ले रहे, मैंने कहा अभी नहीं लेते हैं, रमज़ान के बाद लेंगे। तो बस फिर ये देखो मुझे एक बैग ना किसी को गिफ्ट करना है और बस मैं वही देख रही थी, तो मुझे कुछ इतना अच्छा लगा नहीं, तो मैंने कहा अभी नहीं। तो बस ये मेरे हस्बैंड ने बोला, उनको ये अच्छा लग रहा था, कहने लगा ये देखो अच्छा लग रहा है, मैंने कहा हाँ। और वो बोल रहे थे वो ब्लैक वाला भी देखो वो भी अच्छा लग रहा है, तो फिर मैंने कहा हाँ लग तो वो भी अच्छा रहा, पर मैंने इनसे बोला कि चलो अभी छोड़ो, अभी नहीं लेते हैं, बाद में देखते हैं, बाद में लेते हैं। और ये पता है ये 400 रियाल का है, बट ये डिस्काउंट के बाद 200 रियाल का। और पता है ये यूएसबी का था, इतना मुझे कोई ख़ास नहीं लगा था, बट महंगा था। और ये देखिए फिर हम इधर आ गए थे लेडीज सेक्शन में, और ये मुझे अच्छी लगी थी, दो तीन मुझे अच्छी लगी, तो मैंने लगा के भी देखी, मैंने कहा ये अच्छी लग रही है। तो फिर मेरे हस्बैंड ने बोला कि ले लो, तो मैंने बोला कि अभी नहीं लेती हूँ, एक तो डिस्काउंट वगैरह कुछ नहीं है ना, रमज़ान में डिस्काउंट वगैरह नहीं होता, मैंने बोला अभी नहीं लेना है। फिर पता ही है ना जो होता है फिर वो डिस्काउंट में आ जाता है ना, तो फिर बड़ा गुस्सा आता है देख के। तो मैंने कहा जब डिस्काउंट में आएगा ना तब लूँगी, अभी मुझे नहीं लेना है। पता अब ले लो और फिर वो डिस्काउंट में आता है, बहुत मूड ख़राब होता है। तो हम लोगों ने बिल वगैरह करा लिया है और हम लोग घर के लिए जा रहे हैं। तो ये बैलून वगैरह बच्चों को दे दिए थे यहाँ के स्टाफ ने, तो बस बच्चे थोड़ा सा हैप्पी हो जाते हैं बैलून्स वगैरह देख के। तो हम लोग बस जा रहे थे घर की तरफ, और घर जाके मेरे हस्बैंड ने बोला मोटी, मुझे मोटी बोल रहे हो, मैंने कहा हाँ सही बोल रहे हो, मोटी मैं हो भी मोटी रही। बस हम लोग घर के लिए निकले और हम घर पहुँच के आपसे बात करते हैं।
हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग?
तो
I hope खुश हैं, मज़े में हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी ठीक हैं। और देखिए 17 रोज़े कंप्लीट हो चुके हैं, 18 रोज़ा है आज। और आज 18 रोज़ा भी देखिए हो जाएगा, 4 ओ क्लॉक यहाँ पे हो गया है, तो 18 रोज़ा भी पता नहीं चले। बताइए 18 रोज़े कंप्लीट होने वाले हैं और पता भी नहीं चलेंगे कि कहाँ चले गए रोज़े ना। बस देखिए एक हो रहा था ना रमज़ान आएंगे, रमज़ान आएंगे, रमज़ान आएंगे, रमज़ान भी आ गए और रोज़े भी देखिए समझ रहे हैं कि आज 18 हो गया है रोज़ा। तो चलिए बस दुआएं मांग सकते हैं, बस अल्लाह ताला रमज़ानों की दुआएं बहुत कबूल करता है और पता भी नहीं चलेगा ये 12 रोज़े और किधर चले जाएंगे, कुछ पता नहीं चलेगा। तो प्लीज़ बस दुआएं कीजिए और हमारे लिए भी, अपने लिए भी, और मैं भी इंशाल्लाह सबके लिए दुआ करती हूँ। और चलिए फिर किचन में और बनाने चलते हैं Aftaar. <laughs> वही जो हमारा आप बोलोगे कि यही दिखाते रहते हैं, अब रमज़ानों में तो यही होता है ना सब कुछ। अब बाहर जब जाऊँगी शॉपिंग वगैरह के लिए तो इंशाल्लाह वो भी आपसे शेयर करूँगी। तो चलिए किचन में फिर।
तो बस मैं किचन में आ गई थी। अब किचन में आके मैं बना रही हूँ आज शाही टोस्ट, और मेरे हस्बैंड को भी बहुत पसंद है, मुझे भी अच्छे लगते हैं शाही टोस्ट। तो बस मैंने ये बॉईल किया मीडियम टू लो फ्लेम पे, मैंने अच्छी तरह थोड़ा गाढ़ा, फुल फैट ये मिल्क है, इसको अच्छी तरह गाढ़ा कर लूँगी। और मैं मक देसी घी में ये मैं जो ब्रेड स्लाइस है ना, ये 4 ब्रेड स्लाइस मैंने इसको फ्राई कर लिया है अच्छी तरह से, अच्छा सा घी डाल के। उसके बाद थोड़ा घी डाल के और मैंने जो है ये मिल्क पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल के खोया बना लिया है। तो बस ये मेरा खोया भी तैयार है शाही टोस्ट पर डालने के लिए। और मैंने इसमें कंडेंस मिल्क डाला है
और इलायची पाउडर डाला था, कंडेंस मिल्क, और मैंने इसमें ज़ाफ़रान डाला था। और आप चाहे तो इसमें फूड कलर डाल सकते हैं। मैंने इसमें येलो फूड कलर भी थोड़ा ऐड किया है, थोड़ा अच्छा कलर आता है। तो बस ये देखिए, ये लिक्विड मेरा, लिक्विड आपको ज़्यादा गाढ़ा बनाना है तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। और एज एज़ यूजुअल कि मुझे फुल्कियाँ तो बनानी ही पड़ती हैं क्योंकि मेरे हस्बैंड की फेवरेट हैं, तो और ये खाते हैं ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत शौक से खाते हैं। तो बस ये देखिए फुल्कियाँ भी मेरी रेडी होती जा रही हैं, साथ साथ काम मेरा चलता जा रहा है। इधर मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, इधर मैंने ज़ीरा डाला है, प्याज डाली है और थोड़ी सी हींग डाली थी। इन सबको डाल के मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया और साबुत मिर्च भी डाली थी एक। बस इसे मैं डाल के इसमें मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च और लहसुन वन टेबल स्पून मैं इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। तो बस वही ना जल्दी जल्दी रहती है ना कि जल्दी जल्दी सब कुछ करना है, तो अब इसमें थोड़ा सा मैं वाटर ऐड करूँगी और इसको पका लूँगी मीडियम टू लो फ्लेम पे। उसके बाद जो मैंने बॉईल किए थे आ, मैंने चने, वो मैंने ओवरनाइट सोक करके उसे बॉईल कर लिए थे और इसमें मैंने अभी इमली का पल्प डाला है तो उससे अच्छा सा आता है फ्लेवर। और ये बॉयल वाले मैंने चने डाल दिए और इसको मैं मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाऊंगी और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया पत्ती, तो उससे अच्छा सा लगता है, फ्लेवर भी अच्छा आता है और अच्छा सा लगता है। और मुझे लगा कि थोड़ा सा कहीं सॉल्ट कम तो नहीं है, तो फिर मैंने थोड़ा सा सॉल्ट डाला था। और ये देखिए धनिया पत्ती मैंने जल्दी से डाल के कट कर दी और इधर मेरी फ्रूट चाट भी कट हो गई थी। साथ साथ ना सारे काम चलते रहते हैं बस। तो इधर फ्रूट चाट भी मैंने बना ली। उसके बाद ये देखिए मैं इसमें डिप करूंगी जो मैंने लिक्विड बनाया था और बाकी फोर स्लाइस में इसमें डिप करके और इसके बाद में जो थोड़ा मेरा बचेगा वो मैं इसके ऊपर सारा लिक्विड ऐड कर दूंगी, तो वो बहुत अच्छा लगता है, अंदर तक चला जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है ब्रेड में, तो और अच्छा फ्लेवर और मतलब सॉफ्ट सॉफ्ट ना बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस ये देखिए, और ये मैंने जो खोया बनाया था ना मिल्क पाउडर का, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। और ड्राई फ्रूट्स मेरे हस्बैंड ने मुझे कट करके दिए थे, मैंने बोला प्लीज़ मुझे ड्राई फ्रूट्स कट करके दे दीजिए, जल्दी जल्दी तो हो जाएगा, तो उन्होंने जल्दी से मुझे ड्राई फ्रूट्स कट करके दे दिए। माशाल्लाह वो हेल्प करवा देते हैं। तो उसके बाद ये देखिए माशाल्लाह मेरे शाही तोज़ रेडी हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं, रेडी है मेरे शाही तोज़। अब इसके बाद जो है ये मेरे चने भी रेडी थे, इसको मैं थोड़ा सा डेकोरेशन करूँगी धनिया पत्ती से। और ये देखिए मेरे रेडी हैं चने। उसके बाद मैंने आलू और प्याज मैंने कट किया है और अब मैं बनाने लगी हूँ पकौड़ी। मैंने फोर टेबल स्पून इसमें डाला है बेसन और मैंने इसमें ऐड किया है लेमन, थोड़ा सा लेमन ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया और पुदीने की पत्तियाँ। तो इससे ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है फुल्कियों में धनिया पुदीने से। उसके बाद मैं इसमें हल्दी पाउडर, नमक, ज़ीरा, मतलब सब मैं क्रश करके थोड़ा सा साबुत धनिया, ये सब मैं इसमें डालूंगी ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा गरम मसाला वगैरह सब तो बहुत अच्छा। और ये मेरी होममेड चटनी जो है जो मैंने बनाती हूँ, आपको मैंने पता भी है, मैंने बताया था आपको एक वीडियो में।
उसके बाद बस ये हमारा मिक्स हो गया और मैं पकौड़े बनाने लगी हूँ। अच्छा पता नहीं Iftaar का टाइम ना सीरियसली इतनी जल्दी जल्दी चला जाता है, मुझे समझ नहीं आता है कि कहाँ चला गया। मतलब क्या लास्ट मोमेंट में ना जल्दी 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 होता है। उसके बाद बच्चे तो थोड़ा आ जाते हैं कि अम्मा ये चाहिए, अम्मा वो चाहिए, बस पता ही है आप लोगों को तो पता ही नहीं चलता Iftaar का टाइम ना। बहुत सारे लोग ना मुझे जो मेरे मिलने वाले वो मुझे कमेंट्स, रेशू तुम्हारा किचन इतना साफ सुथरा हो, तुम इतनी चीज़ें भी बनाती हो, तो मैं साथ में सब मैनेज करती चलती हूँ। और देखिए इधर मैंने ये पापड़ वगैरह भी फ्राई कर लिए थे कि तुम्हारा इतना काम भी होता है और तुम्हारा जो क्लीन है वो बिल्कुल क्लीन रहता है तुम्हारा किचन। तो मैंने बोला मैं साथ साथ में सब कुछ करती रहती हूँ ना, इसलिए। तो बस देखिए पकौड़ी रेडी है, पापड़ रेडी है, मैंगो भी मैंने कट कर लिया था, मैशमेलो कट कर लिया था, ये मेरा रूह अफ़ज़ा भी रेडी है, इसे मैंने फ्रिज में रखा था। माशाल्लाह देखिए मेरा पूरा दस्तरखान माशाल्लाह रेडी है। अल्लाह ताला की हम कि, किस किस नियामतों का शुक्रिया अदा करें। माशाल्लाह माशाल्लाह देखिए कितना दस्तरखान पूरा भरा हुआ है माशाल्लाह। बस Iftaar का टाइम हो गया था और हमने दुआ की सबके लिए, आपके लिए भी और आप भी हम लोगों के लिए दुआ कर रहे हैं। Thank you for watching.